google pay se loan kaise le? जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी google pay se loan apply करना चाहते हैं, google pay se loan लेना चाहते हैं, तो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि google pay से कैसे लोन अप्लाई करते हैं और साथ ही साथ उस पैसे को अपने बैंक में कैसे ट्रांसफ़र करते हैं। दोस्तों google pay से आप दस हज़ार रुपये से लेकर लाखों रुपये तक का लोन इंस्टेंट ले सकते हैं। दोस्तों google pay में आपको बहुत सारे लोन कंपनी मिल जाते हैं जहाँ से आप लोन ले सकते हैं। दोस्तों मैं आपको क्लियर कर देना चाहता हूँ, google pay आपको डायरेक्टली लोन नहीं देती है, बल्कि google pay के साथ बहुत सारे लोन कंपनियों का टाइप अप किया हुआ है जहां से आप लोन ले सकते हैं। यहाँ पे आपको बहुत सारा लोन कंपनी मिलेगा जिनसे आप लोन को अप्लाई कर सकते हैं और साथ ही साथ लोन अमाउंट आपके बैंक में क्रेडिट कर दिया जाता है। तो मैं आपको इस वीडियो में कंप्लीट प्रोसेस करके दिखाऊंगा कि google pay से आप कैसे लोन को अप्लाई कर सकते हैं। तो अगर आप भी google pay se loan लेना चाहते हैं तो इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इससे पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं की है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो दोस्तों google pay se loan लेने के लिए सबसे पहले आप google pay ऐप को अपने मोबाइल में डाउनलोड करेंगे। google pay ऐप डाउनलोड करने का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। अगर आप मेरे दिए हुए लिंक से ही google pay ऐप को डाउनलोड करते हैं और अकाउंट क्रिएट करते हैं तो आपको दो सौ एक रुपये का कैशबैक भी मिल जाएगा। तो लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। सिंपली आप लिंक पर क्लिक करके google pay ऐप को डाउनलोड कर लेंगे। अब चलिए, मेरा पहले से डाउनलोडेड है, मैं ओपन कर लेता हूँ। अब जैसे ही दोस्तों आप google pay ऐप को डाउनलोड करके ओपन करेंगे, सबसे पहले आपसे नोटिफिकेशन का एक्सेस मांगेगा तो आप अलाउ कर देंगे। अब जैसे ही दोस्तों आप google pay ऐप को ओपन कर लेते हैं तो google pay ऐप का डैशबोर्ड आपके सामने कुछ इस प्रकार शो हो जाएगा। तो सबसे पहले आपको google pay se loan लेने के लिए इसमें आपको अकाउंट क्रिएट करना होगा। अकाउंट क्रिएट करने के लिए आप अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे इंटर करेंगे। अब दोस्तों मोबाइल नंबर इंटर करके आप कंटिन्यू ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। दोस्तों मैं आप आपको बता दूं, आप google pay में जिस मोबाइल नंबर के थ्रू अकाउंट क्रिएट करेंगे वही मोबाइल नंबर आपके बैंक अकाउंट के साथ भी लिंक होना चाहिए। तो इस बात को आप ध्यान रखेंगे, आप अपने bank account registered mobile number से ही google pay अकाउंट को क्रिएट करेंगे। तो चलिए मोबाइल नंबर इंटर कर दें, इसके बाद आप कंटिन्यू ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब जैसे ही कंटिन्यू ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, अब आपको अपना एक ईमेल आईडी भी यहाँ पे सिलेक्ट करना होगा, जो ईमेल आईडी आप अपने google pay अकाउंट के साथ लिंक करना चाहते हैं। तो दोस्तों आपके मोबाइल में जितने भी ईमेल आईडी लॉगिन रहेंगे वो ईमेल आईडी ये ऑटोमेटिक डिटेक्ट कर लेगा, तो आपके सामने आपका ईमेल आईडी शो हो जाएगा। तो आप उसी ईमेल को लिंक करना चाहते हैं तो रहने दीजिएगा। इसके बाद आप एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा। अब जैसे आप एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, आपके दिए हुए मोबाइल नंबर पे ओटीपी सेंड किया जाएगा आपका मोबाइल नंबर वेरिफिकेशन के लिए। तो देख सकते हैं मेरा ओटीपी आ चुका है और ओटीपी ऑटो वेरीफाई होगा। यहाँ पे ओटीपी को आपको इंटर नहीं करना है, ऑटोमेटिक ही यहाँ पे ओटीपी डिटेक्ट हो जाएगा। अब आप यहाँ पे कुछ सेकंड वेट करेंगे। अब यहाँ पे देख तो देख सकते हैं जैसे आपका ओटीपी वेरीफाई हो जाता है, आप सक्सेसफुल google pay ऐप में लॉगिन हो जाएंगे और आपके सामने google pay ऐप का डैशबोर्ड कुछ इस प्रकार शो हो जाएगा। अब दोस्तों google pay अकाउंट को फुली तरीके से एक्टिवेट करने के लिए आपको google pay के साथ अपना बैंक अकाउंट को भी लिंक करना होगा। अगर आप google pay से बैंक अकाउंट को लिंक कर लेते हैं तो आपको ऐसे दो सौ एक रुपये का कैशबैक भी मिलेगा अगर आप मेरे दिए हुए लिंक से google pay ऐप को डाउनलोड किए। और साथ ही साथ दोस्तों आपका लोन अमाउंट भी इसी बैंक अकाउंट में आएगा जो बैंक अकाउंट आप अपने google pay ऐप के साथ लिंक करेंगे। तो सिंपल यहाँ पर आपको ऐड बैंक अकाउंट का ऑप्शन दिख रहा है, ऐड बैंक अकाउंट ऑप्शन पर क्लिक करेंगे।
जैसे आप ऐड बैंक अकाउंट ऑप्शन पे क्लिक करते हैं, आपके सामने सभी बैंकों का लिस्ट आ जाएगा। तो जिस बैंक में आपका अकाउंट है उस बैंक को आप चूज़ करेंगे। चलिए हम यहाँ से बैंक को सर्च कर लेते तो हम यहाँ पे अपना बैंक सेलेक्ट कर लिया। बैंक सेलेक्ट करने के बाद आपको कंटिन्यू ऑप्शन दिखेगा, कंटिन्यू ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब जैसे ही कंटिन्यू ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, अब आपको कुछ परमिशन अलाउ करना है, जैसे कि फ़ोन कॉल का, एसएमएस सेंड रेट का। इसी परमिशन को अलाउ करेंगे, आपका मोबाइल नंबर वेरीफाई किया जाएगा। इसके बाद आपका बैंक अकाउंट फाइंड किया जाएगा। तो देख सकते हैं मेरा बैंक अकाउंट फाइंड हो चुका है और मेरा बैंक अकाउंट अब ऐड किया जा रहा है। तो देख सकते हैं सक्सेसफुली मेरा बैंक अकाउंट ऐड हो चुका है। अब जैसे बैंक अकाउंट ऐड हो जाएगा, आप not now option पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे दोस्तों बैंक अकाउंट को ऐड कर लेने के बाद आपको google pay ऐप के थ्रू किसी को भी एक रुपये भेज देने हैं। जैसे आप किसी को भी एक रुपये भेज देंगे तो आपको यहाँ पे दो सौ एक रुपये का कैशबैक रिसीव हो जाएगा और आपका गूगल पे अकाउंट फुली तरीके से एक्टिवेट हो जाएगा, यानी आपका गूगल पे अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। अब चलिए हम बात करते हैं कि हम गूगल पे से कैसे लोन अप्लाई करेंगे, हम google pay se loan kaise le सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों जैसे आप नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो डैशबोर्ड पे देख सकते हैं आपको बिजनेस का सेक्शन मिलेगा और यहाँ पे आपको बहुत सारे लोन कंपनियों का लिस्ट मिलेगा जहाँ से आप लोन ले सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे गूगल पे आपको डायरेक्टली लोन नहीं देती, ये तो मैंने आपको पहले ही क्लियर कर दिया है। तो यहाँ पे गूगल पे से बहुत सारे कंपनी जुड़े हुए हैं, गूगल पे के साथ बहुत सारे लोन कंपनियों का टाइप अप है जहाँ से आप लोन ले सक, ले सकते हैं। जैसे कि मनी व्यू से आप लोन अप्लाई कर सकते हैं गूगल पे ऐप के थ्रू, prefr loan आप अप्लाई कर सकते हैं गूगल पे ऐप के थ्रू, इंस्टा मनी से आप लोन ले सकते हैं, फाइव पैसा और भी बहुत सारे लोन कंपनी है। ज़्यादा लोन कंपनी देखने के लिए आप यहाँ पे एक्सप्लोर ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपको और भी बहुत सारे लोन कंपनियों का लिस्ट मिलेगा जहाँ से आप लोन ले सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ से prefr loan apply करेंगे तो और आपको भी हम prefr loan apply करके दिखाएंगे। जैसा कि दोस्तों prefr loan का लोन ऐप भी है, तो google pay se loan apply करने के लिए आपको ना ही लोन ऐप को डाउनलोड करना होता है और यहाँ पे बहुत ही आसानी से आपको लोन मिल जाता है। तो चलिए हम prefr loan को सिलेक्ट करते हैं। अब जैसे आप लोन कंपनी को सिलेक्ट करेंगे दोस्तों कुछ सेकंड वेट करेंगे। अब दोस्तों देख सकते हैं आपके सामने लोन अप्लाई पेज आएगा। तो यहाँ पे जैसा कि बताया गया है get a personal loan from ten thousand to three lakh, यानी आप यहाँ से दस हज़ार रुपये से लेकर तीन लाख रुपये का लोन ले सकते हैं। और यहाँ पे बताया गया इन टू मिनट, यानी दो मिनट के अंदर आपको यहाँ पे लोन मिल जाएगा। अब सिंपली लोन को अप्लाई करने के लिए आप अप्लाई ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब जैसे अप्लाई ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपका मोबाइल नंबर यहाँ पे शो होगा। जिस मोबाइल नंबर से आप गूगल पे अकाउंट क्रिएट किए हैं तो आपको मोबाइल नंबर का एक्सेस अलाउ करना है। अब जैसे मोबाइल नंबर का एक्सेस अलाउ करेंगे कुछ सेकंड वेट करेंगे, आपका मोबाइल नंबर वेरीफाई किया जाएगा। लोकेशन का एक्सेस भी आपसे मांगेगा तो आप अलाउ करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं जैसे आपका मोबाइल नंबर वेरीफाइड हो जाता है, अब आपके सामने एक फॉर्म आ जाएगा। इस फॉर्म में आपको अपना कंप्लीट डिटेल फिल करने हैं लोन अप्लाई करने के लिए। जैसे कि यहाँ पे आप अपना फर्स्ट नेम डालेंगे एज पर पैन के हिसाब से, जो आपके पैन कार्ड में नेम है वही सेम नेम आप फिल करेंगे। इसके बाद आप अपना लास्ट नेम डालेंगे। इसके बाद आप अपना डेट ऑफ बर्थ डालेंगे जो आपके पैन कार्ड में दिया हुआ है। इसके बाद यहाँ पे डिसाइड लोन अमाउंट पूछा गया है, तो आपको जितना लोन का रिक्वायरमेंट है वो लोन अमाउंट आप डालेंगे, जितने भी अमाउंट का आप लोन लेना चाहते हैं। इसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे अपना इंप्लॉयमेंट टाइप चूज करेंगे कि आप काम क्या करते हैं। अगर आप एक सैलरीड पर्सन है तो सैलरीड सेलेक्ट करेंगे। अगर आप एक सेल्फ इंप्लॉयड अपना काम खुद का बिजनेस करते हैं तो आप सेल्फ इंप्लॉयड को सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद आप प्रोसीड ऑप्शन पे क्लिक करेंगे।
अब दोस्तों जैसे आप प्रोसीड ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं आप नेक्स्ट स्टेप में आएंगे। तो यहाँ पे फिर से आपको कुछ फ्यू डिटेल्स सेलेक्ट करने हैं और फिल करने हैं। सबसे पहले आप अपना जेंडर को यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद आप अपना पैन कार्ड का नंबर डालेंगे। इसके बाद आप अपना एरिया का रेसिडेंशियल पिन कोड इंटर करेंगे। इसके बाद आप अपना एक पर्सनल ईमेल आईडी डालेंगे। इसके बाद आप गेट ऑफर ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब जैसे दोस्तों सारा डिटेल फिल करके आप गेट ऑफर ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपका लोन ऑफर यहाँ पे शो हो जाएगा। जितने लोन अमाउंट के लिए आप एलिजिबल होंगे, जितना लोन आपको यहाँ से मिलेगा वो लोन अमाउंट आपको यहाँ पे दिखा दिया जाएगा। जैसे कि हम जिनका लोन अप्लाई कर रहे हैं उनको यहाँ पे अस्सी हज़ार रुपये का लोन ऑफर किया गया है, वे यहाँ से अस्सी हज़ार रुपये का लोन ले सकते हैं। तो इसी प्रकार आपको भी अपना लोन ऑफर देखने को मिल जाएगा। दोस्तों अगर आपको ज़्यादा लोन ऑफर किया गया है और आप उस अमाउंट से कम अमाउंट का लोन लेना चाहते हैं तो आप अमाउंट को कम भी कर सकते हैं। कम करने के लिए आप यहाँ पे स्लाइड करेंगे। जैसे यहाँ पे देख सकते हैं जिनका लोन अप्लाई करेंगे मिनिमम पाँच हज़ार रुपये का लोन ले सकते हैं और मैक्सिमम अस्सी हज़ार रुपये का लोन ले सकते हैं। तो इसी तरीके से आप अपना लोन अमाउंट को सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद आपको लोन टेनर सेलेक्ट करना है कि आप कितने मंथ के लिए लोन को लेना चाहते हैं। जैसे कि अस्सी हज़ार रुपये का लोन अगर हम लेते हैं तो यहाँ पे बारह महीनों के लिए टाइम मिलता है, हम बारह महीनों तक के लिए इस लोन को ले सकते हैं। तो चलिए हम जिनका लोन अप्लाई कर रहे हैं उनको ज़्यादा पैसों की ज़रूरत है, तो चलिए हम अस्सी हज़ार रुपये का पूरा अमाउंट रहने देते हैं। इसके बाद हम यहाँ पे टेनर को सिलेक्ट करते हैं। तो आप जिस हिसाब से यहाँ पे लोन अमाउंट सेलेक्ट करेंगे और जो भी यहाँ पे टेनर सेलेक्ट करेंगे उसी हिसाब से आपको लोन का डिटेल्स यहाँ पे देखने को मिलेगा। जैसे कि यहाँ पे रिपेमेंट डेट, आपको कब तक लोन को रिपेमेंट करना है, कितना आपको इस लोन में प्रोसेसिंग फीस देना है और कितना अमाउंट आपके बैंक में आएगा, सब कुछ आपको देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। तो सब कुछ आप चेक करेंगे, अगर सब कुछ आपको सही लगता है तो आप कंफर्म एंड प्रोसीड ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब जैसे दोस्तों आप कंफर्म एंड प्रोसीड ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, अब आपको अपना डॉक्यूमेंट को अपलोड करना होगा, केवाईसी डॉक्यूमेंट। तो यहाँ पे आपको चार स्टेप कंप्लीट करने हैं। पहले आप अपना एक सेल्फी अपलोड करेंगे, इसके बाद पैन कार्ड का फोटो अपलोड करेंगे, एड्रेस प्रूफ अपलोड करेंगे। एड्रेस प्रूफ में आप driving licence, voter ID card कोई भी एक एड्रेस प्रूफ दे सकते हैं। इसके बाद आप अपना एक सेल्फी वीडियो क्रिएट करेंगे। तो जैसे आप सारा डॉक्यूमेंट अपलोड कर देते हैं, इसके बाद आपको बैंक डिटेल्स भी वेरीफाई करना होगा, तो आप अपना बैंक डिटेल्स भी वेरीफाई करेंगे। अब जैसे दोस्तों आप सब कुछ कंप्लीट कर लेते हैं, आपका लोन सक्सेसफुली अप्रूव कर दिया जाएगा और आपका लोन अमाउंट भी यहाँ पे शो कर जाएगा और साथ ही साथ लोन अमाउंट आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर भी कर दिया जाएगा कुछ ही टाइम के अंदर। जैसे यहाँ पे देख सकते हैं हम सब कुछ कंप्लीट कर लिए तो यहाँ पे लोन अप्रूव हो चुका है, कंग्रेचुलेसन का मैसेज मिल चुका है, लोन अमाउंट यहाँ पे शो हो चुका है। साथ ही यहाँ पे बताया गया amount will reflect in your account soon, have a nice day, यानी जल्द मेरे बैंक अकाउंट में लोन अमाउंट आ जाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों आप google pay ऐप के थ्रू लोन को अप्लाई कर सकते हैं। जैसे मैंने आपको google pay se loan apply करने का प्रोसेस दिखाया है। अगर आपको वीडियो जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आपके मन में कोई भी कंफ्यूजन, कोई भी सवाल है वीडियो के नीचे comment कीजिए और वीडियो को आगे शेयर जरूर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, जय हिंद।